Good morning plus one class. बेटा आज हमारा टॉपिक है टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज। टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज, ठीक है। तो बेटा टैक्सोनॉमी क्या थी? टैक्सोनॉमी स्टडी है किसी भी ऑर्गेनिज्म की, आइडेंटिफिकेशन, उसका नोमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं? टैक्सोनॉमी। तो टैक्सोनॉमी की स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है? टैक्सोन है। Taxon is the smallest unit of smallest unit of taxonomy, ठीक है। सबसे पहले टैक्सोन को डिस्कवर कब किया गया? आईसीबीएन ने इसको डिस्कवर किया था, ठीक है। कब? इन 1964 में इसको डिस्कवर किया गया था, ठीक है। तो जो टैक्सोनॉमिक हायरार्की क्या होता है बेटा? नेक्स्ट टर्म क्या हमारी? Taxonomic hierarchy. हायरार्की का मतलब क्या होता है बेटा? Step by step, step by step arrange करना ऑर्गेनिज्म को, ठीक है। तो टैक्सोनॉमी आपको पता है क्या है, ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन। तो यहाँ पर ये जो <clears throat> टैक्सोनॉमी है, टैक्सोनॉमी हायरार्की के अंदर इसको किसने, इसको हम और क्या कहते हैं? लीनियस हायरार्की भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? और हम लीनियस हायरार्की भी कहते हैं, ठीक है। लीनियस हायरार्की क्यों कहते हैं बेटा? क्योंकि इसको किसने डिस्कवर किया है? कैरोलस लीनस ने इसको डिस्कवर किया था, ठीक है। कैरोलस जो लीनस है बेटा, उसको हम और क्या कहते हैं? Carolus Linnaeus is the father of, father of systematic botany. किसके फादर हैं? सिस्टमेटिक बॉटनी के। तो यहाँ से आपका नीट के लिए क्वेश्चन बन रहा है, सिस्टमेटिक बॉटनी के फादर कौन है, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर हम क्या पढ़ेंगे? क्लासिफिकेशन। तो यहाँ पर जो क्लासिफिकेशन है बेटा हायरार्की के अंदर, वो कैसा है? असेंडिंग ऑर्डर में है, ठीक है, सॉरी डिसेंडिंग ऑर्डर में है। डिसेंडिंग ऑर्डर में किंगडम सबसे पहले, किंगडम के बाद क्या होता है? फाइलम। जो फाइलम होती है बेटा, फाइलम एनिमल्स में होता है, फाइलम प्लांट्स में होती है, और जो एनिमल में क्या होता है? डिवीज़न होता है। एक ही स्टेप पे ये है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है बेटा? क्लास। क्लास के बाद ऑर्डर, then family, then genus, then species. Species is the smallest unit of classification. ठीक है, इस तरह से ये अरेंज हैं। अब अगर हम बात करें, चलो ह्यूमन का क्लासिफिकेशन करते हैं, तो ह्यूमंस का किंगडम क्या है बेटा? ह्यूमन किस में आते हैं? एनिमल में, तो एनिमीलिया किंगडम। ठीक है, फाइलम कौन सी है हमारी? कॉर्डाटा। ठीक है, कॉर्डेट है ना, हम वर्टिब्रा है हमारे पास। ऑर्डर क्या है हमारी? क्लास क्या है बेटा? मैमेलिया, मैमल्स हैं हम लोग। ठीक है, ऑर्डर क्या है बेटा हमारा? प्राइमेटा, प्राइमेट्स हैं। ठीक है, फैमिली है हमारी होमिनिडेई, होमिनिडेई, जिसके पीछे भी ए ही आ जाता है बेटा, वो फैमिली हो जाती है। जीनस क्या है हमारा? होमो, और हमारा स्पीशीज क्या है बेटा? सेपियंस। तो ह्यूमंस का साइंटिफिक नेम क्या हो गया? होमो सेपियंस। ठीक है, अब बेटा इनको हम टर्म बाय टर्म, मतलब इनकी डेफिनेशन पढ़ेंगे। स्पीशीज क्या है, genus, family, order, class, phylum और किंगडम क्या है। तो बेटा सबसे पहले बात करते हैं स्पीशीज की। स्पीशीज को किसने डिस्कवर किया? जोहन रे ने इसको डिस्कवर किया है। ये भी एक नंबर का क्वेश्चन हो गया। स्पीशीज को किसने डिस्कवर किया? जोहन रे ने इसको डिस्कवर किया है। और बेटा इसमें क्या है कि इंडिविजुअल की जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक मैच होती है, मतलब क्लोजली रिलेटेड एनिमल्स होंगे। ठीक है, एनिमल या प्लांट कोई भी ऑर्गेनिज्म होगा, लेकिन क्लोजली रिलेटेड होंगे और उनकी जो इवोल्यूशनरी हिस्ट्री होगी वहीं उसमें कहीं ना कहीं उनके पेरेंट्स सेम रहे होंगे। ठीक है, स्पीशीज़ के बाद बात करते हैं बेटा जीनस की। जीनस क्या है बेटा? ग्रुप ऑफ दो रिलेटेड स्पीशीज़, जहाँ पर दो स्पीशीज साथ में होंगे। अब देखो स्पीशीज में तो हम एग्जांपल लेते हैं लेमन, नींबू, संतरा, ऑरेंज, ठीक है, और मौसमी जो है हमारी, ठीक है, इन सब का देखो फ्रूट एक जैसा होता है, प्लांट के लीव्स एक जैसे होते हैं, सभी में सिट्रिक एसिड पाया जाता है, तो मतलब इनके अंदर बहुत ज़्यादा क्लोजनेस है। ठीक है, अब अगर बेटा हम किसकी बात करें, जीनस की बात कर रहे हैं, तो जीनस में क्या होगा, दो स्पीशीज़ होंगी जिनके कैरेक्टर्स एक दूसरे से मिलते होंगे, तो उन दो क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज़ को हम क्या कहेंगे, जीनस कहेंगे। ठीक है, जैसे कि होमो मीन्स कहीं ना कहीं उनके एंसेस्टर सेम रहे होंगे। ठीक है, जैसे कि हम ह्यूमन बींग्स का जब इवोल्यूशन पढ़ते हैं तो उसमें होमो सेपियंस है, ठीक है, और उसके अंदर क्या है हमारा, जैसे कि होमो सेपियंस है या फिर होमो ऑस्ट्रेलियंस है, ठीक है, तो वो क्या है, सेम हो गए हमारे। अब बेटा अगर हम किसकी बात करें, नेक्स्ट फैमिली की बात करें, तो फैमिली में क्या होगा, दो जीनस जुड़ जाएँगे। ठीक है, दो जीनस जुड़ करके क्या बनाएँगे, हमारे फैमिली बनाएँगे। फैमिली में बात करें जैसे कि कैट फैमिली है, जैसे लॉयन हो गया, टाइगर हो गया, कैट हो गई, मतलब जितने बिल्ली के जैसे हमें दिखाई देते हैं वो सारे कैट फैमिली के ऑर्गेनिज्म हैं। जैसे कि फॉक्स हो गया, डॉग हो गया हमारा, ठीक है, लकड़बग्गा है, ये सारे के सारे क्या हैं बेटा हमारे डॉग फैमिली के ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है। समझ में आ रहा होगा, कैट फैमिली डॉग फैमिली हो गया यहाँ पर एग्जाम्पल में। अब बेटा अगर हम बात करें ऑर्डर की, तो ऑर्डर में दो फैमिली जुड़ जाएंगी, ठीक है, और क्या बना लेंगी, ऑर्डर बना लेंगी, जैसे कि प्राइमेटा जो अभी हमने पढ़ा। उसके बाद एक क्लास। अब देखो क्लास की बात करें तो स्कूल में जो क्लासेस लगती हैं उसमें कितने सारे अलग-अलग जगह से आए हुए बच्चे होते हैं, ठीक है। तो उसी तरह अलग-अलग ऑर्डर के बच्चे, मतलब अलग-अलग ऑर्डर के ऑर्गेनिजम्स कंबाइन होकर के कॉमन कैरेक्टर वाले वो क्या बना लेंगे, एक क्लास बना लेंगे। जैसे कि मैमल, मैमल में तुम्हें पता है हम लोग भी मैमल में आते हैं, ठीक है, या फिर जो काओ बफेलो ये भी मैमल्स हैं। तो बेटा बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स जो मैमल में आ रहे हैं वो क्या हो गया, एक क्लास हो गई उसकी। फिर अगर फाइलम की बात करें बेटा तो फाइलम एनिमल्स के लिए यूज़ हो रहा है, डिवीज़न प्लांट्स के लिए यूज़ हो रहा है। तो इनके अंदर जो फीचर्स होंगे वो क्लास, दो क्लास कंबाइन होकर के बनेंगे, ठीक है। किंगडम की बात करें, किंगडम क्या हो गया, राजा हो गया पूरा। तो किंगडम के अंदर हमारे मेन पांच किंगडम्स है, जैसे कि एनिमल, मतलब जितने मूव करते हैं, मूवमेंट करते हैं, वो सारे एनिमल कैटेगरी में रख दिए। जो मूवमेंट नहीं कर रहे एक जगह पे फिक्स हैं वो सारे प्लांट कैटेगरी में रख दिए गए, ठीक है। जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनको मोनेरा में डाल दिया, बैक्टीरिया वगैरह को, ठीक है। जो फंगी के जैसे दिखते हैं, फंगस के जैसे, उनको फंगी में डाल दिया। तो वो बेटा मेन मेन मोटा मोटा जो क्लासिफिकेशन है उसे हम क्या कहेंगे, किंगडम कहेंगे, ठीक है। अब बेटा किंगडम के बाद में क्या हमारे taxonomic aids, taxonomic aids क्या है बेटा? Taxonomic aids क्यों यूजफुल है हमारे लिए? एग्रीकल्चर में यूजफुल है, फॉरेस्ट्री, इंडस्ट्री, ठीक है। इनकी स्टडी इसेंशियल है। किस लिए इसेंशियल है? बायो रिसोर्सेज के लिए और बायोडाइवर्सिटी के लिए। बायोडाइवर्सिटी बताया था ना क्या है कि अलग-अलग, मतलब different different form of life living organisms, तो उनकी स्टडीज में इन्वॉल्व है। तो ये दोनों जगह पे यूजफुल है हमारे लिए, कहाँ पर? हमारे फील्ड में भी और लेबोरेटरी के अंदर भी। टैक्सोनॉमिस्ट कौन होते हैं बेटा? जिसके पीछे भी I S T I S word लग जाता है, टैक्सोनॉमिस्ट, वो क्या होते हैं, जिस चीज़ की स्टडी करते हैं। तो टैक्सोनॉमिस्ट जो टैक्सोनॉमी की स्टडी करते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग टाइप के वो ऐड डेवलप करते हैं, किस लिए? जो आइडेंटिफिकेशन में हेल्प कर सके, नोमेनक्लेचर में और क्लासिफिकेशन में ऑर्गेनिज्म के। तो यहाँ पर जो टैक्सोनॉमिक एड है हमारे, टैक्सोनॉमिक एड में क्या क्या आता है? नंबर वन है हर्बेरिया, herberium जिसे हम कहते हैं, ठीक है। हर्बेरिया, जूलॉजिकल पार्क्स, Botanical gardens and keys, ये चीज़ें हैं हमारे टैक्सोनॉमिकल एड में। तो हम बात करते हैं पहली herberium की, हर्बेरिया की। herberium क्या है बेटा? एक किताब है, ठीक है, जिसके अंदर ए फोर शीट्स होती हैं। उस ए फोर शीट के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, कोई भी लीफ प्लांट का, ठीक है, कोई भी पत्ता रखते हैं, ठीक है, और उसको बेटा हम क्या करते हैं, एक पॉलीथीन शीट से कवर कर देते हैं उस पर चिपका करके, और क्या करेंगे, उसका क्लासिफिकेशन लिखते हैं फिर स्टेप बाय स्टेप। जो क्लासिफिकेशन हमने अभी ये पढ़ा है, ये वाला जो क्लासिफिकेशन है हमारा, ये क्लासिफिकेशन लिखते हैं, उसका हैबिटेट लिखते हैं कि वो ऑर्गेनिज्म कहाँ पाया जाता है, कैसे एरिया में पाया जाता है, ठीक है, वो सब लिखते हैं। और फिर उसको बेटा लंबे टाइम तक हम स्टोर करके रख सकते हैं। किस लिए स्टोर करके रख सकते हैं? अपने फ्यूचर में स्टडी के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए हर्बेरिया की ज़रूरत है। हर्बेरिया की ज़रूरत किस लिए बेटा? प्लांट स्पेसिमेन ढूँढने के लिए, सेफ्टी रखने के लिए उन स्पेसिमेन की, ठीक है, और आइडेंटिफिकेशन पर्पज से, रिसर्च पर्पज से, ठीक है, तो इसलिए हमें उनकी ज़रूरत है। अब बेटा अगर हम हमारे यहाँ पर इंडिया के अंदर मेन तीन herberium है, एक कलकत्ता के अंदर है जो बोटेनिकल सर्वे में हेल्प करती है, दूसरी बेटा देहरादून में है जो रिसर्च इंस्टीट्यूट में, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, और तीसरी लखनऊ में है जो कि नेशनल बोटेनिकल रिसर्च के लिए यूज़ होता है इंस्टीट्यूट, ठीक है, यहाँ पर है ओनली। अब बेटा बात करते हैं नेक्स्ट botanical gardens. ये जो बोटेनिकल गार्डन है, बोटेनी क्या होती है? स्टडी ऑफ प्लांट्स। तो बोटेनी के अंदर क्या करते हैं हम? प्लांट स्पेसिमेन को कंजर्व करते हैं पब्लिक की एजुकेशन के लिए, मतलब एक गार्डन सा बना दिया जाता है, जैसे कि जू होते हैं ना, उसी तरह प्लांट के लिए बोटेनिकल गार्डन बनाए जाते हैं, उनमें अलग-अलग तरह के प्लांट लगाए जाते हैं। फिर वो कौन से प्लांट होते हैं जो हमारी अर्थ से ख़त्म होने वाले हैं, ठीक है, जैसे कि हर्ब्स है, मेडिसिनल प्लांट्स, ज़्यादातर मेडिसिनल प्लांट फॉरेस्ट में पाए जाते थे, फॉरेस्ट ख़त्म होने की वजह से वो भी ख़त्म होते जा रहे हैं। तो इसलिए साइंटिफिक स्टडी के लिए कंजर्वेशन, मतलब उन प्लांट्स को बचाने के पर्पज से, पब्लिक एजुकेशन, ज़्यादा से ज़्यादा जनता उनके बारे में जान सके, एस्थेटिक और रिक्रिएशन, ताकि हम उनको दोबारा से लगा सकें, इसलिए botanical gardens का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो बेटा थेराप्यूटिक्स को मेंटेन करने के लिए भी, थेराप्यूटिक्स मीन्स दवाइयों को मेंटेन करने के लिए सबसे पहले बोटेनिकल गार्डन को डेवलप किया गया था। और किसने डेवलप किया था? एक ग्रीक का फिलोसफर था जिसका नाम क्या था? थीरोफ्रेस्टस, ठीक है, उसको इसका फादर ऑफ बोटनी कहा जाता है, ठीक है। तो बेटा जो फर्स्ट मॉडर्न बोटेनिकल गार्डन था वो 1544 में पीसा इटली के अंदर डेवलप किया गया था, ठीक है। किसने डेवलप किया? ल्यूसा कोहिनी नाम से एक प्रोफेसर थे बोटनी के, उन, उन्होंने इसको डेवलप किया था, ठीक है। रोल क्या है बेटा botanical गार्डन का? वही कि हम उनको टीचिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, ऑन साइट टीचिंग में हेल्प करता है, रिसर्च पर्पज़ में हेल्प करता है, इन्वायरमेंट को इम्प्रूव करने में हेल्प कर रहा है, ठीक है। लार्ज नंबर के ऊपर वर्कर्स उसमें काम कर सकते हैं, ठीक है, तो इसलिए हम इनका यूज़ करते हैं। अब बेटा हमारा एक टॉपिक बचा है ओनली, जूलॉजिकल म्यूजियम और कीज, ये हम लोग कल पढ़ेंगे।